हाय दोस्तों, और कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप facebook password change करना चाहते हैं, बहुत लोग facebook password क्यों चेंज करना चाहते हैं, क्योंकि उनके दोस्त, यार दोस्त या किसी को पता चल जाता है, तो इसलिए वो facebook password change करना चाहते हैं। बट उनको पासवर्ड चेंज करना पता नहीं होता कि हम किस सेटिंग से किस ऑप्शन पे जाके हैं facebook password change कर सकते हैं। तो उसके लिए आपका भाई है ना, आपका भाई इस वीडियो में बताएगा कि आप अपने facebook का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं, वो भी एक दो मिनट में। तो दोस्तों इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अगर दोस्तों हमारी वीडियो पूरी देखते हैं, वीडियो अच्छी लगती है तो क्या करना होगा, आपको लाइक कर देना होगा और अपने भाई को सपोर्ट बनाना होगा। क्यों, कैसे बनाना होगा, सब्सक्राइब करके। तो भाई सब्सक्राइब भी करना, वीडियो को लाइक करना। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो उसके लिए सबसे पहले आपको facebook ओपन कर लेना होगा, ठीक है। Facebook ओपन करने के बाद फिर यहाँ पर आपको क्या करना होगा, फिर यहाँ पर देख सकते हैं Facebook ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर ये क्लिक करना होगा आपके प्रोफाइल पे, ठीक है। तो मैं प्रोफाइल पे क्लिक कर देता हूँ। प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका ऐसे आएगा, तो हमारा नाम है, यहाँ पर सेटिंग भी लिखा है, ठीक है। आप ऊपर देख सकते हैं कि छोटा सा बना है सेटिंग सर्च वाले बॉक्स पे, तो आपको सेटिंग पे क्लिक करना होगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ गया पर्सनल डिटेल, पासवर्ड चेंज, और यहाँ पर ये पर्सनल डिटेल मतलब आपको यहीं जो आपका अकाउंट सेंटर वाला डैशबोर्ड है आपको इसी पे क्लिक कर देना होगा, ठीक। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा पासवर्ड चेंज, मतलब आपको पासवर्ड पता है, बस आपको उसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आप ध्यान देना होगा, यहाँ पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाना होगा। पासवर्ड सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पर मतलब कि आप पासवर्ड सिक्योरिटी में आ गए। यहाँ पर जितने भी ज्यादा मतलब जो भी ऐप के प्राइवेसी या सिक्योरिटी होते हैं यहाँ पर आते हैं, उसके सारे सेटिंग। आपको फिर क्या करना होगा, यहाँ पर सिंपली लिखा होगा चेंज पासवर्ड, आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना होगा। चेंज पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद हमारी तीन आईडी इंस्टाग्राम की है, एक facebook की आईडी, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर हमारा दिया गया है facebook पेज, मतलब facebook अकाउंट। तो मुझे अकाउंट का ही करना होगा, तो मैं facebook अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद अब देख लीजिए यहाँ पर facebook password change करने का ऑप्शन आ गया। अब ये ऑप्शन कैसा है, ये ऑप्शन ऐसा है कि जैसे करंट पासवर्ड बताया गया है कि हमारा करंट पासवर्ड, इसमें आप करंट पासवर्ड मतलब जो आपको पता है रिसेंटली का पासवर्ड है यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक। उसके बाद डालने के बाद जब ये मैच हो जाएगा, पासवर्ड आपका मैच हो जाएगा, तो उसके बाद क्या करना होगा, आपको न्यू पासवर्ड डालना होगा। जो भी आप बनाना चाहते हैं, जो भी पासवर्ड आप लिखना चाहे, हिंदी, इंग्लिश, गणित या मैथ में जो भी लिख सकते हैं। फिर आप जब यहाँ न्यू पासवर्ड डालते हैं, यहाँ पर न्यू पासवर्ड डालने के बाद फिर आपको यहाँ पर यही जो न्यू पासवर्ड डालें, आप फिर से आपको री पासवर्ड डाल देना होगा। उसके बाद आप जब ये सब पासवर्ड डालते हैं, फिर आएगा यहाँ पर चेंज का ऑप्शन, मतलब यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे ही आप चेंज करते हैं आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा और आप जो न्यू पासवर्ड होता है मतलब old password होगा वो आपका फिर नहीं होगा, क्योंकि वो इनकरेक्ट बताएगा। आपका जो न्यू पासवर्ड अपडेट करते हैं फिर ये यही ओपन मतलब यही पासवर्ड डाल के ओपन कर सकते हैं अपनी आईडी, और old password का कोई फिर काम मतलब नहीं रहेगा।
सो I hope दोस्तों हमारी वीडियो से सीख गए होंगे कि आप अपने facebook ka password kaise change कर सकते हैं, वो भी हमेशा के लिए। और आपको ये भी ऑप्शन आ गया होगा कि आप कैसे, मतलब कभी भी आपको जरूरत पड़ती है पासवर्ड चेंज करने का तो आप जाके तुरंत चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना और आप मतलब सेव भी कर देना, हमारी वीडियो डाउनलोड भी कर सकते हैं कि आपको अगर भूल जाते हैं कभी तो वीडियो हमारी देख के आप जान सकते हैं कि कैसे चेंज किया जा सकता है। और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल बनाए चैनल को जरूर सपोर्ट करना दोस्तों, और सब्सक्राइब कर देना जरूर। आप सब्सक्राइब करते हैं तो उनको सपोर्ट मिलता है और मैं ऐसे टेक्निकल वीडियो बना पाता हूँ। सो दोस्तों फिर मिलते हैं एक अच्छी नई वीडियो में, तब तक दोस्तों बाय बाय, टाटा।